आजकल के मार्केट की हम बात करें, बड़ा ही वोलेटाइल चल रहा है, कभी ऊपर रहता है और ज़्यादातर नीचे ही रहता है। ऐसे में स्टॉक्स की बात करें, एक दिन चल पाते हैं, उसके बाद अगले दिन ज़्यादा करेक्शन आ जाता है। ऐसा ही कुछ चल रहा है आज के मार्केट में। समझने की कोशिश करते हैं मार्केट समरी में। आप यहाँ देख पाएंगे जितने भी मेजर इंडेक्स हैं, सेंसेक्स की बात करें 1.75% की गिरावट इसमें रही। निफ्टी की बात करें 2% की गिरावट इसमें भी हुई थी। BANKNIFTY 2% से ऊपर रहा और मिड कैप में सबसे कम। तो कुल मिला के ब्रॉडर मार्केट में ज़्यादा गिरावट थी। क्या ग्लोबल मार्केट में इतनी गिरावट थी आज के दिन? ऐसा नहीं था। न्यूट्रल टू ग्रीन में ज़्यादा थे, लेकिन अपने वहाँ जो इंटरनल जो चीज़ें हैं उसके वजह से प्रेशर हमको देखने के मिला। इसका एक रीज़न ये भी है, आप जानते हैं कि RBI की पॉलिसी है जिसके ऊपर फैसला लिया जाएगा इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने के ऊपर, तो वही सारी चीज़ें फैक्टर इन हो रही है। एक चीज़ तो ये रही। बाकी FIs की सेलिंग तो आप अक्टूबर से देख ही रहे हैं। बाकी ग्लोबल मार्केट की अगर बात करें, आप यहाँ देख पाएंगे इस वक्त SGX Nifty आपको 256 के आसपास ट्रेड, 246 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। जिस लेवल की हम बात कर रहे थे पिछले 2 से 3 दिनों से कि 250 आ सकता है, आ सकता है, 350 then 250, उससे भी नीचे आया, तो आप समझ सकते हैं मार्केट तो आज टूटा, लेकिन टेक्निकली कुछ वैसा दिखाई पड़ रहा था 2 से 3 दिन पहले। आज देखेंगे कि अगले 2-3 दिनों में क्या दिखाई पड़ रहा है यहाँ से। बाकी ग्लोबल मार्केट सभी पॉजिटिव दिख रहे हैं। इंडिया रेशियो काफ़ी वीक था, 1300 से ऊपर जो शेयर थे डिक्लाइन में रहे। एडवांस की बात करें 619 सिर्फ ओनली। और कहाँ थी सेक्टर वाइज तेज़ी या फिर गिरावट, वो आप देख सकते हो। अगर हम बात करें फाइनेंशियल सर्विस, एनर्जी और कमोडिटीज, सिर्फ ग्रीन में रहने में कामयाब हुए, अदरवाइज सभी आपको लाल निशान में देखने को मिलेंगे सेक्टर वाइज भी, फिर वो IT हो, ऑटो हो या फिर फाइनेंशियल सर्विस की बात करें। अगर BANKNIFTY की बात करें, बड़ा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा था, लेकिन वहाँ जब प्रॉफिट बुकिंग आई तो वहाँ के स्टॉक्स भी लूज़र में आ चुके हैं। ऐसे में अगर हम बात करें HDFC bank loser, HDFC life ये भी लूज़र आज के, लार्सन और उसका टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट ये रहे लूज़र। अगर गेनर की बात करें power grid, ONGC, NTPC, Shree cement. हमारी बात हुई थी आखिरी ट्रेडिंग डे में कि जिस तरह से क्रूड ऑयल अपने बिल्कुल ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ, सो क्रूड ऑयल से फ़ायदा ONGC को होगा और आगे भी हो सकता है। तो ऐसे में आप यहाँ देख पाएंगे कि आज के दिन टॉप गेनर में है। इसके बाद अगर हम बात करें इंडिया विक्स 18.89 के आसपास था आखिरी ट्रेडिंग डे में और आज के दिन हो चुका है 20 से ऊपर और वापस जंप हुआ है 8% के आसपास। तो मार्केट में वॉलेटिलिटी तो है और वॉलेटाइल मार्केट बना हुआ है। ये आप डेली बेसिस पे देख रहे हैं। जब तक 18 से नीचे क्लोजिंग देना धीरे धीरे शुरू नहीं करता तब तक ये चीज़ें हमको दिखेंगे, अदरवाइज 16 से जब नीचे आएगा तभी मार्केट ठीक से स्टेबल होगा। बाकी IPO update की अगर हम बात कर लें, manyavar का 2 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और ऐसे में ये जो IPO अभी तक सब्सक्राइब हुआ है 0.21 टाइम्स हुआ है, काफ़ी पुअर है और इसमें हम पर्सनली अप्लाई बिल्कुल नहीं कर रहे, यही हमारी राय है। दूसरे IPO की बात करें जो अडानी विलमार, उसका जो एज ऑफ now का GMP चल रहा है 10% के आसपास चल रहा है। हमने पर्सनली उसमें अप्लाई नहीं किया हुआ है, आपको बताने की कोशिश की थी उस वक्त भी, बट अभी भी उसका 10% के आसपास है। अगर मार्केट ऐसे ही ख़राब रहा तो देखते हैं किस तरह से लिस्टिंग मिलती है।
ना फोकस करते हैं स्टॉक्स ऑफ टुमारो। मार्केट की बात करें, अच्छे से अच्छे स्टॉक, बुरे से बुरे स्टॉक अपने सपोर्ट के आसपास है, ज़रा से ऊपर जाते ही है, लेकिन प्रेशर इतना आ जाता है कि जो जिस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जा पाते हैं वो अगले दिन वहीं आ जाता है। ऐसे में prince pipe की बात करें, 700 बड़ा ही स्ट्रॉन्ग इसका लेवल है, बाइंग जोन है, 700, 690 इन लेवल के आसपास ये शेयर लिया जा सकता है, बिल्कुल लेना भी चाहिए। जब भी ये चलेंगे, जब भी मार्केट ज़रा से भी ढील देगा, बड़े ही तेज़ जाएंगे, इस चीज़ को आप नज़र में रख सकते हैं। Now focus करते हैं चार्ट एनालिसिस के ऊपर। Nifty 50 का चार्ट लगा हुआ है आपके सामने वनडे का, जो रिसेंट का अपमूव आया वो सस्टेन हो नहीं पाया। बजट के बाद बजट के एक्सपेक्टेशन में जो थोड़ा सा अपमूव आया, पूरा 100% ऑलमोस्ट कह सकते हैं उसको रिट्रेसमेंट हो ही गया है। तो ऐसे में अगर हम बात करें जिन लेवल के आसपास है 17,200 के आसपास, अब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट या फिर मेजर सपोर्ट की बात करें 17,000 तो अपने आप में है ही, 17,000, अदरवाइज देखा जाए तो 16,900, इन दो लेवल्स के ऊपर आप लो के दो लेवल्स के ऊपर आप नज़र रख सकते हो। आरबीआई की पॉलिसी भी है, ऐसे में मार्केट थोड़ा सा वोलेटाइल रहते हैं तो 16,900 और 17,000 आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेंगे। ऊपर की अगर हम बात करें, पहले आप ये देख लीजिए आज के दिन हुआ क्या। मार्केट खुला, पहले ही कैंडल से बस एक तरफा रैली दिखाते गया दिखाते गया, ज़रा सी रिकवरी आई, अदरवाइज रिकवरी भी क्या है वो कुछ भी नहीं है, पोजीशन काटे गए हैं और उसके बाद थोड़ा सा अपमूव देखने को मिला। ऐसे में अगर बात करें Nifty ने जितने भी इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज थे सभी को ब्रेक कर दिया, आज के दिन बिल्कुल नीचे आ गया, जो एक पल के लिए 20 50 से ऊपर चला गया था अपने मूविंग एवरेज से, अभी वापस से जैसे कि थे। तो जब तक वापस से अपने इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास नहीं आता, 350 या फिर 400 को क्रॉस नहीं करता है, तब तक इसमें ऐसा ही रहेगा। अदरवाइज देखा जाए तो 600 तो एक बढ़िया लेवल है, या फिर 500 के ऊपर टिकेगा तो हम बोलेंगे 600 के ऊपर जा रहा है, बट एज ऑफ now काफ़ी पुअर कंडीशन दिखाई पड़ रही है। तो संभलने की ज़रूरत है, ना कि ये एग्रेसिव होने की ज़रूरत है। अगर Nifty की बैंक की बात करें, ये भी वीक था, हमारी यही बात हुई थी कि 20 डे ईएमए को टच करने आ सकता है और आज के दिन इसने 20 डे ईएमए को टच किया। अब ब्रेक करेगा, 50 की तरफ आएगा, वो तो हमें एक दो दिन में पता चल जाएगा। लेकिन जिस तरह से आज की कैंडल बनी है, हमें यहाँ वीकनेस तो क्लियरिटी दिख रही है। 37 38 का हमारा टारगेट था पिछले दो दिनों से, 38 38 100, और तब ये ट्रेड करा था 39,000 के आसपास, तो वहाँ से 1000 पॉइंट करेक्ट कर चुका है। वापस अगर बात करें तो इसमें जो अब लेवल दिखाई पड़ रहे हैं वीकनेस में 37,550 के आसपास का, यानी कि यहाँ से 400 500 450 500 पॉइंट और नीचे आ सकता है, इसलिए इन लेवल्स के ऊपर रहेगी नज़र नेक्स्ट डेज की। और इसमें भी कुछ वही रहा, ओपन हुआ और सीधा नीचे चलो, बस पीछे देखना नहीं है, चलते रहो वाली बात है। इसमें भी कुछ वैसा ही हुआ। तो कई सारी चीज़ें हमने इसमें कवर करने की कोशिश की। सपोर्ट हम समझ चुके हैं, पॉलिसी हम समझ चुके हैं, इवेंट हम समझ चुके हैं, ये जो गिरावट है अपनी गिरावट है ग्लोबल मार्केट में वैसा नहीं था, वो आप समझ चुके हैं। स्टॉक कौन रहेंगे फोकस पे वो आप समझ चुके हैं, prince pipe. तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी सारी डिटेल आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन भी कंसिडर कर सकते हैं। Thank you so much.